Hello everyone, welcome to Pratik IQ. आज हम लोग देखेंगे modern history का एक important topic carnatic war. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो तीन carnatic war हुए हैं उनसे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं, बिल्कुल टू द पॉइंट देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले देखते हैं इसे carnatic war या कर्नाटक युद्ध क्यों कहा जाता है। तो जो ये लड़ाई हुई थी वो कहाँ हुई थी? कर्नाटक रीजन में, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? carnatic war. और कर्नाटक रीजन था कहाँ पे? तो इस साउथ का मैप हुआ। तो ये जो पार्ट था उस समय आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का कुछ भाग, ये क्या था? कर्नाटक रीजन था। और इसकी राजधानी कहाँ थी? आरकोट। जो कर्नाटक रीजन की राजधानी कहाँ थी? आरकोट। और ये था कहाँ पे? Bay of Bengal and Eastern Ghat के बीच में। और इसे क्या बोलते थे? कर्नाटक रीजन। तो सबसे पहले देखते हैं first carnatic war. प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था? 1746 से सत्रह सौ अड़तालीस। और इसका कॉज क्या था, कारण क्या था? ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध का भारत में विस्तार। प्रथम कर्नाटक युद्ध का कारण क्या था? ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध का भारत में विस्तार। और परिणाम क्या था? कौन सी संधि से समाप्त हुआ था? एक्सला चैपल की संधि। कौन सी संधि? एक्सला चैपल की संधि से समाप्त हुआ था। और फ्रेंच गवर्नर कौन था उस टाइम? डुप्ले। फ्रेंच गवर्नर कौन था? डुप्ले। अब आते हैं second carnatic war पे। second carnatic war कब हुआ था? सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन। second carnatic war कब हुआ था? सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन। और इसका कारण क्या था? हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के मुद्दे पर। second carnatic war का क्या कारण था? हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के मुद्दे पर। इसको मैं डिटेल से किसी और लेक्चर में बताऊंगा, तीनों carnatic war को डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ मैं किसी और वीडियो में लाऊंगा। अभी बस आप इतना जान लो कि जो second carnatic war हुआ था उसका कॉज क्या था? हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के मुद्दे पर। और परिणाम क्या रहा था? कौन सी संधि से समाप्त हुआ था? पांडी पौंडीचेरी की संधि। कौन सी संधि? पौंडीचेरी की संधि से। अब आते हैं third Carnatic war. Third Carnatic war कब हुआ था? सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ। third carnatic war कब हुआ था? सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ। इसका कॉज क्या था, कारण क्या था? सप्तवर्षीय युद्ध का भारत में विस्तार। कारण क्या था? सप्तवर्षीय युद्ध का भारत में विस्तार। और इस सेवन ईयर वार कब हुआ था? सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ। सेवन ईयर वार कब कब हुआ था? सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ। और जो थर्ड carnatic war हुआ था, थर्ड तीसरा कर्नाटक युद्ध, इसका रिजल्ट क्या रहा था? पेरिस की संधि। आपको बस याद कर लेना है कि जो थर्ड carnatic war था इसका कॉज क्या था? सप्तवर्षीय युद्ध का भारत में विस्तार। और कौन सी संधि से कौन सी संधि से समाप्त हुआ था? पेरिस की संधि से। तो रिजल्ट क्या रहा था? पेरिस की संधि। अब देखते हैं कुछ और इसमें जीत किस जीत किसकी हुई थी? अंग्रेजों की। देखो फर्स्ट जो carnatic war हुआ था, फर्स्ट कर्नाटक युद्ध, उसमें कौन जीता था? फ्रेंच। सेकंड carnatic war में अंग्रेज और थर्ड carnatic war में अंग्रेज। जो first carnatic war हुआ था उसमें फ्रेंच और किसके बीच लड़ाई हुई थी? फ्रेंच और जो carnatic रीजन का नवाब था अनवरुद्दीन, उनके बीच लड़ाई हुई थी। डायरेक्ट अंग्रेज से लड़ाई नहीं हुई थी, अंग्रेज अनवरुद्दीन के पीछे खड़े थे। तो first carnatic war में जो फ्रेंच फ्रेंच ने किसको हराया था? अनवरुद्दीन को, जो कि carnatic रीजन का नवाब था। अब देखते हैं कुछ और important fact. French East India Company की स्थापना कब हुई थी? सोलह में। फ्रेंच east india company की स्थापना कब हुई थी? सोलह में। और स्थापना किसने की थी? जीन कोलबर्ट ने। फ्रेंच east india company की स्थापना किसने की थी? जीन कोलबर्ट, जो क्या था? फ्रांस का फाइनेंस मिनिस्टर था, फ्रांस का वित्त मंत्री था। नेक्स्ट, अनवरुद्दीन कर्नाटक का नवाब था। जो first carnatic war हुआ था तो उस समय carnatic रीजन का नवाब कौन था? अनवरुद्दीन। और राजधानी कहाँ थी? आरकोट, मैंने बताया था पहले ही। प्रथम कर्नाटक युद्ध में पौंडीचेरी का गवर्नर या फ्रेंच गवर्नर कौन था? डुप्ले था। और जीत किसकी हुई थी? फ्रेंच की हुई थी। Second Carnatic war, second Karnataka युद्ध को battlefambur के भी नाम से जाना जाता है। सेकंड जो सेकंड कर्नाटक युद्ध को अंबूर की लड़ाई के अंबूर की लड़ाई के नाम से भी जाना जाता है। सेकंड कर्नाटक युद्ध के बाद डुप्ले को फ्रांस ने वापस बुला लिया था। ये आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि कौन से कर्नाटक carnatic war के बाद डुप्ले को फ्रांस ने वापस बुला लिया था, तो कौन सा वार था? Second carnatic war. Next है, second carnatic war में अनवरुद्दीन की मृत्यु हो गई थी। कौन से कर्नाटक युद्ध में जो carnatic रीजन का नवाब था अनवरुद्दीन, उसकी मृत्यु हो गई थी, तो second carnatic war में। नेक्स्ट है, तीसरा कर्नाटक युद्ध को वांडीवास के युद्ध से भी जाना जाता है। जो third carnatic war हुआ था उसे और और किस युद्ध के नाम से जाना जाता है? वांडीवास के युद्ध से, जिसमें अंग्रेजों के तरफ से आयरी कूट और फ्रेंच गवर्नर लैली थे। जो third carnatic war हुआ था उसमें अंग्रेजों की तरफ से कौन थे? आयरी कूट और फ्रेंच गवर्नर कौन थे? लैली थे, जिसमें अंग्रेजों की जीत हुई थी। third carnatic war कौन जीता था? अंग्रेज। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।